प्रियादी नारोपी क्पिनिखरा विगकाश़ खबर मद्धिज के एक जीला से है ज़ों अपना कार्च आए दी कहें कि यदि अपना सेम पूछी कि एक फरियादी का आरोपी होई सकत है यदि सायद अपना कह भी का बताल लागे किन्तु अपना पंचेन का बताया दी कि अईसा मद्वदेश के जिलम भा है जहां एक फरियादी नारोपी निकरा है और वह अपने बिजली के बिल के परियाप्त रासी नहीं जमा कै पाए रहा तो वह अपने घरे के मनगढ़ंत लूट के कहानी रची दिए तो पूरी खबर करें जेकर पुलिस खुलासा करी सी और जे खुलासा सुनी सी वह चौक जरूर का है तो विंद्चेत्र के यह पहिल वगेली जी चैनल वहम कनिस्तिवारी अपना पज्जिर का सबही जनेर का पढ़ाम करी थे और शुरवात करी यह पूरी खबर के जहां अपना प्जेक बता सारनी टी आई रतना कर हिंगवे के द्वरबताबा गा कि 25 मई 2022 का फर्यादी राजियस पिता रतनलाल खातर कर कि द्वारा बिजली के बिल के पेमेंट SBI महा जमा करे खितिर जात समय अग्यात व्यतियन द्वारा नगदी 81,260 रुपया लूट लीन गे यूवक के रिपोर् इस टीम कठित कीन गए तीम द्वारा फर्यादी से बारीकी से पूस्ता आज कीन गए घटना स्थल के रिवीजन कराबा गा मौका पर रुपय उनके फेकी ठैली मिली फर्यादी आरोपी राजेस खतर कर द्वारा आपन सड पर आउ निसान बताएगे ओकर अबलोकर कीन गा सबे भौतिक साक्षन के समग्च रखके भर्यादी खतर कर से बारीकी से पूस्तियाच कीन गए अपना अप्टिक मताया दी पुलिस का संदे या बात से भाकि ओकर सर्टा कटर से कटी रही लेकिन बनियान नहीं कटी रही एके बाद उसे गहर पूस्ताज कीन गए ओके आरूपी के दवरा अपन जुर्म स्वीकार कह लिए इन गा वो के बाद आरूपी से लूटी गए रासी बरामत भै आरूपी के दवरा पुलिस का बतावा गा कि वह अपने कंपनी मां केवल आठ हजार रूपिय मिला थे जेके एवज मां ओसे बारा घंटा काम लीन जाते घ घर के खर्चा आठ हजार मन ही चल पावाए यसे वह हर दिन जमा होए वाले बिजली के बिल से कुछ पैसा निकाली के किराना और अन्य आवश्य घरेलू संसाधन ले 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 रहा अपना उप्टिक मताया दी साम साथ बजे तक जो रासी एकत्रित हो जा रही ओकर हिसाब नि जमा कर दे रहा चोबिस महीं 2022 का कुल बिजली के बीले कई सजार दूपिया चमा कर अब परन्तु दूसरे दिन ग्यारा बजे तक फरियादी के पास केवल एक सथ हजार दूपिया आए पूरे बीस हजार रूपिया कमी रही और उपी के द्वारा लूट के जूठी कहानी ब आद हुआ आपन सड़ पर कटर से निसान मनाई के थाना मा रिपोर्ट करें आबा लूट के परदफास करें मा एहम भूमिका निरिक्षक रत्नाकर हिंगवे थाना प्रभारी सारनी निरिक्षक ए आर खान थाना प्रभारी चोपन उप निरिक्षक अलकार राय सही जो है एक अधी निरिक्षक है रहा वर खुद निरूटकां के रहा तैक तो यहाल रहा हाल कि पुलिस कहा थे ना कि कानून के हाग बड़े लंबे होते ठीक है चोर जो खुद कहा जाए साहुकार रहा वह चोर निकला और चोरी के ऐसा दास्ता का अंजाम देखिस कि खुद ओमा जब बारूपी निकला तज्जे यह घटना से जुड़ा रहा यह जानत रहा वह यह कहिस कि यह तो बड़ा फरजी आदमी है बड़ा फ्राट आदमी है और 20,000 के चोरी का बचावय खीतिर जो है प्रच्रिहिस जूठी कहानी और वहा हाला कि खुलासा भा आरोपी गरफ्तार हुई के सलाखन के पीछे पहुंच चुका है आपने उपने परिवार के रखभ बोध्याल सुनी पूरा बयान धनेवाद प्रणाद वित्राट परिवार के साथ लूट की वालगा तो दिन पहले सामने आई तुमा क्या पूरा मामला है और इसमें सच्चाई क्या है यह जब हमारे पास ठाने में लूट की घट्वाय की जानकारी मिली थी तो तत्काल प्रवाब से धारा 392 के तहर एफाया दस कर ली गई थी कहीं था कि कहीं आप जो पीड़ेत है वहीं कहीं न कहीं आरोपी तो नहीं है तो धारा 392 के तहर एफाया करने के प्रशार विवेच्चना के द्वारान उस पॉइंगल के साथ विवेच्चना की जा रही थी जिसमें टी आई चौपना टी आई साब सांडी और जो विवेच पर उसके साथ बात करने के पुछ निसका से लिखला उसी से बात करने कर दिए और दूसरे दिन जो पैसे जमा होते थे उसमें उसको एड कर लेता था और पैसे जमा कर लिया ये वार्दार वो कई बार कर चुका था परन्तु चोबेस तारीक को जो 81,265 रुपए जमा करने थे 25 तारीक के लिए 25 तारीक को जमा करने थे पुराने 40,000 रुपए थे और 20,000 रुपए उस दिन जमा थे तो उस दिन उसके पास 60,000 रुपए ही बच रह थे 81,000 रुपए नहीं थे तो इसी कारण उसने ये स्वांग रचा वो बैंक के पास आया बैंक के पास एक ब्लेट थी उसके पास पुरानी ब्लेट उस ब्लेट के उसने अपने कपड़े को भाड़ा दो दाहिने जो सड है दाहिनी और नीचे की और उसने दो उसने ब्लेट के निसान बनाए और उसकी ब्लेट द्वारा लेट आम के पास एक तो आपर भी चील फाड़ की और थोड़ा थे तरी में भी कुछ चोट लगाई जो भी तोरी तोरें से चोट थी तो इन सब को करल दो पीड़ें नजर रखते हुए हमारे द्वारा उससे फूर्स्तात की गई फूर्स्तात के द्वारां उसने ये सारी बाते हमारे ताने लाए और इस तरीके से ये पता चला कि जो पीड़ सावास्ता में वह यार्पी सटात्य शूज़ार घ्र्जे रजा साफता सटर क झाल